MN TV और MN News उत्तर प्रदेश लगातार लोगों से चर्चा कर रहा है लोगों से पूछ रहा है और जो उत्तर प्रदेश के जो नेता भी है उनसे भी चर्चा कर रहा है कि जो उत्तर प्रदेश की जो समस्या है वो बड़े पैमाने में समस्या है और उत्तर प्रदेश की बड़ प्रणप्राइश से चुन कर आते हैं उसके पहले इंद्रा गांदी सोरिया गांदी राजियो सारे लोग उत्तरप्रदेश में राजनीती है तो उत्तरप्रदेश की सामाजी करता है पत्रकार है ये उत्तरप्रदिश को किस तरफ से देखते है 2022 का चुना होगा इसमें कौन से मुद्ध होना चाहिए क्योंकि जो समस्य जो चल रही है लगातर हम देख रहे हैं उत्तरप्रदिश घुम रहे है आज 25 अवा जिला है सत्रा अकस्यम निकले हुए है राइबरिली से आज नोएडा में है तो हमारे साथ में है इकबाल अब्बासी सामाजी कारे करता है और दुसरे हरुन सैफी जो सभा के निता है तो मैं सबसे परे इकबाल अब्बासी से सवाल करूंगा कि योगी सरकार में अभी 67,000 भरतिया निकली थी तो कहा जाता है कि वो सही तरीके से भरी गई है आपका पिर्शन 67,000 भरतियों को लेकर है 67,000 भरतियों का जो पिर्चार पिर्शार है वो सत्ता पक्ष करेगा वो अपनी भरतियों को अच्छा बताएगा लेकिन सच्चा ही है कि पिछले पांच सालों में उत्तर प्रदेश में युवा बेरोजगार है, कोई भरती नहीं हुई, ना पुलिस की कोई भरती है, ना सिक्षा विभाग में, ना स्वास्त विभाग में, इन लोगों को नोकरी मिल जाए, ये लोग सर्विस पाएं, जब मा भी समस्या का होना चाहिए, धार्मी का धार पर धुर्वी करन ना किया जाए, किसी भी तरीके से गंदी स्यासत ना की जाए, और युवा आज इतना परेशान है, मतलब आज की डेट में, पेट्रोल डिजल की महंगाई से, घरी लुगे स्ट्रेंडर की महंगाई से, जाना ऐसा कोई दिन नी जा रहा, जिसने चार-पांच लोग आत्मात्य एक जिले में ना कर रहे हो, कम से कम, तो बहुत ही भहने काकड़े हैं, ऐसा कभी महराष्ट में होता था, विधर्व में, कि महां के सूखा पढ़ता था, तो महां किसान आत्मात्य बड़ी संख्या मे करते थी, लेकिन अज उत्तरप्रदेश के भी हट जिले में लगवग यही तांडव मश्राम होता, तो मैं तो योगी की सरकार किसानों के लिए काम नहीं कर रही है, और मोदी जी कहते कि मैं किसान का बेटा हूँ, और पिछले महने में 19,000 करोड उन्होंने किसानों के खाते और MSP रहेगी, तो आप सवाल क्यों करते हैं उन पर, मोदी जी पर? बस किसानों का यही कि तो यही तो सड़त है कि MSP आप लिखित में कारेंटी दे दो, मोखित की कारेंटी नहीं मान रहा किसान, किसान का बेटा पढ़ा लिखा है, किसान भी पढ़ा लिखा है, किसान किसी कि दोडी को सार्व करते तो कर दोड़ार दोड द्धिवास्यों को सरकार की दरबत हुआ हैं है लोग अ pak बता देना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से इन लोगों को जो दो-चार उद्योगपती हैं ये किर्शी छेत्र के असंगटित वैपार पर कभजा करना चाहते हैं आने वाले टेम में महंगाई 50 रुपे किलो आटा होगा चावाल होगा 100 रुपे किलो जो बिल्कुल मिनी से जादा किसानों को जो धान पर पैसा मिलेगा जो 6,000 के जागे 8,000 रुपे धान पर मिलेगा किंडल से तो क्या गलत है ये सपने दिखाना बंद करें सरकार पिछले दो बार से लगातार के अंदर में मोदी जी हैं और उत्तर प्रजेस में योगी जी हैं सपनों से काम नही किसानों की मांगे सारी जाइज हैं किसानों के साथ पूरा देश खड़ा है हरुन सेपी साब से मैं सवाल करूंगा कि उत्तर पदेश में या केंदर की सरकार कहीती है कि बेटी बढ़ा बेटी बढ़ा हो और देखा जाता है कि उत्तर पदेश में लगातार मैलाओं पे बच तो यह जो कहते हैं आलग और बोलते अलग तो क्या सही है दोनों मेरा सवाल जो बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ कि नारा इन लोगों दिया है बेटी पढ़ाओ तो अच्छा है पर बेटी बचाओ किससे बचाओ इन लोगों से तो बचाओ यही लोग तो कर रहे हैं इनकी सर्कार में फांसी होने चाहिए जो फांसी लगाने के लिए इनकी सारे आदमी बैठे हैं कोट में सब इनका आदमी सरकार दो चलाने वाले सब इनका आदमी तो भार से थोड़ी आ रहा है कोई आदमी उत्तर पर इसमें देखा गया है कि जो सही मायने में पत्रकार रित्या करते हैं पत्रकार भी सुरक्षित नहीं है तो पत्रकारों के लिए कुछ कानून होना अगर आप जैसे आप लोग हो आप अपन पी निउस के नाम है कि इस तरीके चला हो आप आप सच्काइब निए दिखा हरो आज दो आज मुसलमान जाल झाल झाल स गहां जाता हूँ और ढूल अकबासी और हरुन सैफी साप इन्होंने बड़े सामाजिक मुद्धों पर चर्चा किया जो किसान अंदुलंस के संदर में चर्चा किया और बेरोजगारी पर चर्चा किया और इन दोनों मानेवरों का धन्यवाद और आप देखते रहें MN TV, MN News उत्तरप्रदेश झाल